अलप्पुझा में कार-बस की हुई भीषण टक्कर, हादसे में पाँच एमबीबीएस छात्रों की मौत। Digital desk, Kerala. Kerala के अलप्पुझा में सोमवार रात केरल राज्य सड़क परिवहन निगम केएसआरटीसी की बस एक कार से टकरा गई। इस हादसे में कार में सवार पाँच युवकों की मौत हो गई। सभी एमबीबीएस छात्र थे। पुलिस के अनुसार यह दुर्घटना कलारकोड के पास रात करीब 10 बजे हुई। समाचार एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट में पुलिस सूत्रों के हवाले से बताया गया है कि टक्कर के कारण कार पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई और वाहन को तोड़कर उसमें बैठे लोगों को बाहर निकाला गया। सरकारी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस के छात्र थे मृतक। पुलिस ने बताया कि मृतकों की पहचान अभी नहीं हो पाई है। बताया जा रहा है कि ये सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज के MBBS, bachelor of medicine and bachelor of surgery के छात्र हैं। पुलिस ने बताया कि कार में सात लोग सवार थे, जिनमें से पाँच की मौत हो गई। बस में सवार दो अन्य यात्रियों को मामूली चोटें आई हैं। पुलिस ने बताया कि दुर्घटना के बाद सड़क पर वाहनों का आवागमन प्रभावित हुआ है। हालांकि अभी तक इसका कारण पता नहीं चल पाया है। सड़क हादसे में हुई थी आईपीएस अधिकारी की मौत। एक अन्य दुखद घटना में कर्नाटक के हासन जिले में अपनी पहली पोस्टिंग लेने जा रहे 26 वर्षीय भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस अधिकारी की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। पुलिस ने सोमवार को यह जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि Harshvardhan IPS Harshvardhan died Karnataka cadre के 2023 बैच के आईपीएस अधिकारी थे और मध्य प्रदेश के रहने वाले थे। पुलिस ने बताया कि दुर्घटना रविवार शाम को हुई, जब हासन तालुक के किट्टाने के पास कथित तौर पर पुलिस वाहन का टायर फट गया, जिसके बाद चालक ने नियंत्रण खो दिया और वाहन सड़क किनारे एक घर और एक पेड़ से टकरा गया। इस हादसे में आईपीएस अधिकारी की अस्पताल में मौत हो गई और ड्राइवर को चोटें आईं। यह भी पढ़े आईपीएस हर्षवर्धन डेथ, पहली पोस्टिंग के लिए जा रहे आईपीएस अधिकारी की सड़क दुर्घटना में मौत, ट्रेनिंग के बाद कार्यभार संभालने जा रहे थे हर्षवर्धन।